जन्मत की पुकार में आपका स्वागत है पटना में भाजपा नेताओं पर हुए लाठी चार्ज और भाजपा नेता की मौत को लेकर पार्टी आकरमक मुद्रा में आ गई है जिसके तहट भाजपा नेता रादा मोहन सेहिने नितिश कुमार के खिलाफ विरोध करते हुए धर दो हाथ करने को भी तैयार है इसी कड़ी में फ्रदेश बुख्या लई के आववान पर मोती हारी में भी बिजेपी द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया आपको बता दे कि शहर के चरखा पार्क के समक्ष विशाल धरना प्रदरशन का आयोजन किया गया जिसमें भाजप सेने कारेकरताओं को संबोधित करते हुए उक्त घटना को ताना शाही की संग्या दी और पटना में हुए लाटी चार्ज वह उनके नेता की मौत के लिए नितिश कुमार और तेजस्वी यादव को जिम्मेवार बताया साथ ही कारेकरताओं को ये शपत दिलाई कि जब तक इ जहने जरा सुनिये तृटारि करता थे तो इंदर से आ रहे थे पूर कर दाथियां चलाई गई और इसी में हमारे विजेशित की हत्या हुई और इसके खिलाफ में हम धर्मा दे रहा हैं कि अपने नौकरी देंगे यह आपने लान किया था कि हम सब्सक्राइब के लिए इसका जबाद मावने की लिए उस दिन भी हमारे कार करता गये थे और आज यह जसरे मात के लिए तो अपने लान के लिया म सब्सक्राइस प्षाटा है जुखंड़े तो कि लिए उसर अजने ले उसकाले कावने का उसरी हमारे बीजिप्षिए उनकी जब्सक्राइब करता गये इसकाया और आजरे नौकराद mah नुप करता है है udah बिश्वास है कि आपको मजमूर होना पड़ेगा कोई भी सासक जब जन विरती काम करता है और जन आकोष का प्रकटी करण होता है तो दिश्चीत रूप से उस सथा को भी नास बिश्चीत है तो मुझे पूला विश्वास है कि आपका निश्चित है दूसरा कि आप मुख मंत्री जीवन में कभी नहीं बंके आप जिदिनी भार मुख मंत्री बने हैं भारती ये दंता पार्टी के कारण में बने हैं और आपका चित्र पूरे देश में कल्टूराम का हुगया है कि देश में सबसे अवस्विय नहता को है ये बात हम लोग के पार्टी के लोग ने नहीं पूछा था आर्जेटी के एक MLC अपने मोबाइल पर की पताओ देश के लोगों इस देश में कोण सबसे अवस्विय नहता है विश्वस्विय नहता है तो देश वर के लोगों ने कहा कि एक नंबर का विश्वस्विय नहता अदिश देश में है तो उसका नाम मितिश कुमार है अब आप पर किसी को भरोशा नहीं आज हमारी टीम पठना आई है यहां से लोग देगी कल रिपोर्ट देगी अब जब रिपोर्ट आएगा तो हम आगे का काज कमते करेंगे हमारे मुतिहारी के भाईयों और महलों आप ध्यान लखे आज से महरुक पहले दोहजार चार पाँच में जो हमने सपना देखा कि अब ऐसी सरकार जो अपराध मुक्त हो आज उतने दिन के बाद अपराध के पोर्ट में बैठ गई बिलकुल वो दिन वापस आ रहा है वो ज दर्श किया था लेकिन हम सब मिलकर संतर्प लेंगे हम चंपारन के लोग मुतिहारी के लोग कि हम जान की बादी लगा देंगे लेकिन पूना जन्रलाज को किसी भी की बदबर स्थाविक नहीं होने देंगे यह तो अपराध है और अपराध ही है एक विकास के मार्ट में ब हमारी सरकार है जिन राज जो में हमारी सरकार है हमारे जो पूलिस के लोग हैं उनको हम परदाठी ठलाने के लिए ठूट दे रहें आदेश दे रहें लेकिन मेरी भिंती है कि आप उत्तर प्रदेश का अनुकरण करिये और तो हमारे पूलिस के प्रदाधिकारी हैं उनको छूट दीजिए वो प्राधियों को एक खिडा को ऐ पुलिस को आपने जबरन आपने पुलिस को मजबूर किया आगैस लेते गैकिन की पिटाई करो खुशी दब होती जब पुलिस को आप छूड़ देते कि अपराधियों का इलाज करें निदीश कुमार अधी अपराध की बोड में बैठकर आप सासन करेंगे और पुलिस को अपराधियों से निपटने की सुकंत्रता नहीं देंगे फुक्तनिस्ची दूर से आपका खात्मा तय है आपका बिनास्त तय है काटकर्टा भाईयों और बनो हम सब को तयार रहना होगा कमीटी की रिपोर्ट दिल्ली जाएगी और दो आज सी अध्यग जी का निर्देश होगा प्रेश अध्यग जी का निर्देश होगा हम उसके आधार पर आगे भी संघर्च तो हमारे नियती में है इस धर्टी पर जब जन्शन पैदा लिया था तब से हम संघर्च कर रहे हैं तब से संघर्च कर रहे हैं एक से एक नेताओं के हमने कुर्वाणी दिये एक काज करता कि आज कुर्वाणी हुई है एक कुर्वाणी ब्यर्थ नहीं डाएगा ब का हग दिला करही हैं दम दंगे इनहीं सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ नमस्कार